हेलो एवरीवन, आज हम देखने वाले हैं how to find the reciprocals of log tables. Log table से रेसिप्रोकल्स कैसे फाइंड करते हैं। reciprocal का मतलब क्या होता है, उसका इन्वर्स निकालना। जैसे कि टू का reciprocal मतलब वन बाय टू, इसका reciprocal क्या होता है, जीरो पॉइंट फाइव होता है। तो ऐसे बड़े बड़े जो नंबर्स रहते हैं, हम लोग log टेबल्स उसमें देखते हैं तो हमें पता नहीं रहता है कि उसके इन्वर्स कैसे निकालना, ओके, मतलब reciprocal कैसे निकालना। तो पहले हम वही देखते हैं। तो जैसे देखो मेरे पास ये log टेबल्स है नवनीत का, तो वहाँ पे जाके आप लोग ये देखना reciprocals of fourth number, okay, ये फोर फिगर नंबर जो रहते हैं उसके रेसिप्रोकल्स कैसे फाइंड करते हैं। ये देखो यहाँ पे ये एक जीरो से लेके नाइन तक दिया है, जैसे हम नॉर्मल log टेबल्स में लेते हैं। यहाँ पे देखो मीन डिफरेंस आपको दिख रहा होगा, तो मीन डिफरेंस क्या दिया है, सब्ट्रैक्ट दिया है, दिख रहा है सब्ट्रैक्शन, ओके। वो क्या दिया है, जीरो वन से लेके नाइन तक के सब्ट्रैक्शन है। और यहाँ पे जो नंबर्स दिए हैं वो कितने दिए हैं, मतलब वन पॉइंट जीरो से लेके अप टू हमारे नंबर स्टार्ट होते हैं वो दिए हैं हमें फाइव पॉइंट फोर से लेके, और ये दूसरे टेबल पर भी दिए हैं वो दिए हमारे 9.9 तक, okay. So got it. So अभी हम लोग स्टार्ट करते हैं, हमारा पहला वाला एक नंबर लेते हैं हम लोग, जैसे कि मैं 25 एक नंबर ले रही हूँ। 25 का अगर मुझे reciprocal निकालना है तो मैं कैसे निकालूंगी, ये पहले ऐसे लिख ली हूँ वन बाय ट्वेंटी फाइव, ओके। अभी ये वन बाय ट्वेंटी फाइव मतलब ये डिनोमिनेटर एंड न्यूमरेटर को मैं क्या कर रही हूँ, टेन से डिवाइड कर दूँ। तो डिवाइड करूँगी तो ये क्या होगा जीरो पॉइंट वन एंड ये क्या होगा टू पॉइंट फाइव। अभी आप लोग सोच रहे हो कि ये मैंने ऐसा क्यों किया, अभी आपको बताया कि हमारे जो रेसिप्रोकल्स की जो log टेबल्स में है वो क्या है, पॉइंट से स्टार्ट होते हैं। देखो यहाँ वन पॉइंट जीरो से लेके अप टू नाइन पॉइंट नाइन तक एंडिंग होती है उसकी। तो हमें यहाँ पे 2.5 का निकालना पड़ेगा, मतलब पॉइंट में कन्वर्जन करना पड़ेगा, तब जाके हमारा नंबर्स निकलेगा, ओके। और बाद में मैं लास्ट लास्ट तक वीडियो देखो, क्योंकि मैं इसके बाद एक लास्ट में Tricks भी बताने वाली हूँ कि ये 0.1 से मतलब ये 10 से ही डिवाइड क्यों करते हैं। देखो तो देखो ये 0.1, मैं 0.1 पहले साइड में लिख रही हूँ और मुझे निकालना है 2.5 का reciprocal. अभी 2.5 का reciprocal कैसे निकालेंगे, ये देखो ये 0.1 इसका reciprocal कैसे देखेंगे, log टेबल्स में जाना, log टेबल्स में 2.5, 2.5 कहाँ पे, ये मेरा 2.5 नंबर मिल गया, ओके। यहाँ पे 2.5 के मुझे कहाँ पे 2.5 के बाद में कोई भी नंबर्स नहीं दिया है, ओके, कोई भी नंबर्स नहीं, मतलब मैं जीरो वाला लूँगी। तो 2.5, ये 2.5 मिला और जीरो वाला, जीरो वाला क्या है, देखो यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होगे ये पॉइंट फोर जीरो जीरो लिखा है, मतलब मेरा लॉग क्या, मतलब मुझे क्या मिलेगा, into zero point four three times zero मिलेगा।
तो मतलब ये क्या होगा, इसको मैं कैलकुलेट करूँगी तो ये क्या होगा जीरो पॉइंट जीरो फोर, मतलब यही होगा हमारा ट्वेंटी फाइव का reciprocal. Got it my point. So ये इजी है, बस हमने समझना है। और इसकी दूसरी भी Tricks ये है कि अगर हमने hundred divided by twenty five हो गया, मतलब ten raise to power minus two होगा ये, तो इसको भी कैलकुलेट करेंगे, मतलब ये कितना होगा फोर इंटू कितना होगा ये ten raise to power minus two, तो इसको कैलकुलेट करेंगे तो ये जीरो पॉइंट जीरो फोर। तो ये भी टेक्निक है reciprocal निकालने की। और ये log table से, log table से कैसे निकालते हैं वो भी आपको मैंने एक्सप्लेन किया है। ओके, सो अभी नेक्स्ट नंबर देखते हैं। अभी सेकंड नंबर है टू थर्टी फोर। अभी टू थर्टी फोर का हम reciprocal कैसे निकालेंगे, तो reciprocal निकालने के लिए पहले हमें क्या करना पड़ता है, one divided by two thirty four. अभी देखो मैं, मैं ये अगर टू थर्टी फोर का देखूंगी तो मेरे लॉ-, लॉगबुक में तो ये नंबर है ही नहीं, क्योंकि मैंने अभी बोला आपको कि वन पॉइंट ज़ीरो से लेके नाइन पॉइंट नाइन तक है। तो मैं अगर इसको ऐसा कन्वर्ट करती हूँ कि ट्वेंटी थ्री पॉइंट फोर, तो भी हमें ये नंबर मिलेगा क्या ट्वेंटी थ्री। ट्वेंटी थ्री भी नहीं है हमारे log tables में, क्योंकि ये वन से लेके नाइन पॉइंट नाइन तक है, मतलब ये भी हमें पॉसिबल नहीं है। बट हम ऐसा भी तो कर सकते हैं ना, one divided by two point three and four, मतलब टू पॉइंट थ्री तो हमारे log tables में है ना, तो टू पॉइंट थ्री का तो हम निकाल सकते हैं। तो अभी मैं डिनोमीटर एंड न्यूमरेटर को दोनों भी, दोनों को भी क्या कर रही हूँ, हंड्रेड से डिवाइड करूँगी। तो हंड्रेड से डिवाइड करूँगी तो मुझे क्या मिलेगा, मैं यहाँ पे डायरेक्टली लिख रही हूँ हंड्रेड से डिवाइड कर रही हूँ तो ये ten raise to power minus two, क्योंकि ऊपर वन है, अगर मैं हंड्रेड ही लगती हूँ, हंड्रेड मतलब क्या हुआ, ये ten raise to power minus two ही होता है। ओके, डिवाइड में क्या लिख रही हूँ, इसको two point two point three four होगा। ओके, क्योंकि मैंने इसको हंड्रेड से डिनोमीटर एंड न्यूमरेटर को क्या किया, डिवाइड किया। ओके, अभी देखो यहाँ पे क्या किया है, ये ten raise to power two तो जैसे वैसे रख दो, मतलब हमें पहले two point three four into ten raise to power minus two, ये टेन रेस टू पावर बाद में देखेंगे, पहले हम इसका reciprocal निकालते हैं। सो कैसे निकालेंगे, two point three four, two point three four को log tables में देखो, ये हमारा टू पॉइंट थ्री, ये टू पॉइंट थ्री मिल गया। अभी कहाँ पे जाना है हमें, नेक्स्ट आगे बढ़ो, क्या है टू पॉइंट थ्री एंड फोर है, तो फोर का ये वाली रो, मतलब ये टू पॉइंट थ्री मिला हमें। ओके, ये टू पॉइंट थ्री और ये फोर वाली रो, ये फोर वाला कॉलम देखो। ओके, तो ये फोर वाला कॉलम मतलब क्या है हमारा four two seven four, but यहाँ पे क्या है आगे पॉइंट है, तो ये नंबर क्या होगा फोर टू सेवन फोर। तो मैं यहाँ पे लिख सकती हूँ फोर टू सेवन फोर मेरा एक नंबर मिल गया। ओके, तो मैं इसको ten raise to power minus two से मल्टीप्लाई करूंगी तो ये क्या होगा ten raise to power three होगा, क्योंकि क्या होगा यहाँ पे पॉइंट है ना, ये zero point four two seven four है, मतलब ये नंबर क्या होगा, मैं डेसिमल पॉइंट को ओनली शिफ्ट कर रही हूँ, मतलब ये इस साइड डेसिमल पॉइंट ले रही हूँ, तो ये four point two into ten raise to power minus three होगा, क्योंकि डेसिमल पॉइंट को शिफ्टिंग कर रही हूँ तो ये ten raise to power two का थ्री हो जाएगा। सो ये होगा हमारा किसका डेसिमल, मतलब टू थर्टी फोर का reciprocal हो गया ये four point two into ten raise to power minus three. Okay, so अभी नेक्स्ट नंबर देख, नेक्स्ट देखते हैं थर्ड वाला टू थ्री फोर फाइव, ये नंबर का हम reciprocal निकालेंगे। तो कैसे निकालेंगे, देखो ये वन टू थ्री मतलब टू पॉइंट थ्री लेना है तो इसको कितना मतलब थाउजेंड से डिवाइड करना पड़ेगा। मतलब न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर को थाउजेंड से डिवाइड करते हो तो ऊपर क्या मिलेगा ten raise to power minus three और नीचे क्या मिला टू पॉइंट थ्री फोर फाइव. ये ऐसी प्रोसीजर हम क्यों कर रहे हैं, बिकॉज हमारे पास हम ट्वेंटी थ्री मतलब टू थर्टी फोर फोर इसका हम log टेबल्स में नहीं निकाल सकते। हमारे पास ओनली दो पॉइंट के ही है, मतलब पॉइंट वन पॉइंट या समथिंग नाइन पॉइंट नाइन तक के, इसलिए हमें ये टू पॉइंट थ्री वाला नंबर चाहिए। इसलिए हम क्या कर रहे हैं, थाउजेंड से कर रहे हैं। तो एक बात याद रखो, अगर जितने पॉइंट मतलब इसके पॉइंट के बाद जितने नंबर है उतने टेन रेज टू पावर ऊपर करना। अगर टू ही रहते, जैसे ट्वेंटी फाइव में देखा था तो ट्वेंटी फाइव में हमने क्या किया था, टेन से किया था, क्योंकि वहाँ पे ए दो ही नंबर्स थे ना, दो ही नंबर के लिए टेक्निक याद रखो कि डिवाइड किससे करना है। अगर थ्री नंबर्स रहते हैं तो ten raise to power two से करना, ओके। अगर ओनली एक ही रहते, दो ही नंबर्स रहते तो ten raise to power one से, थ्री रहते तो ten raise to power two से, फोर नंबर्स रहते तो ten raise to power three से। ऐसे कंसिडर करो, मतलब एक Tricks याद रखो, तब जाके आपको ईजी लगेगा वो। सो अभी जैसे मैंने थाउजेंड से यहाँ पे डिवाइड है, डिवाइड किया न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर को, अभी मैं क्या करूंगी, one divided by two point three four five into ten raise to power minus three. ये ten raise to power minus three बाद में देखेंगे, पहले हम इसका reciprocal निकालेंगे। तो कैसे निकालेंगे, टू पॉइंट थ्री को देखते हैं अभी log टेबल्स में। log टेबल्स में जाना, log टेबल्स में टू पॉइंट थ्री कहाँ पे है, ये मेरा two point three, okay, two point three के कहाँ पे जाना है हम लोगों को, देखो फोर में, ओके, टू पॉइंट थ्री के फोर में, मतलब ये टू पॉइंट थ्री हुआ उसके फोर में, मतलब ये हुआ four two seven four, okay, four two seven four लिखा। उसके बाद में क्या दिया है, फाइव, फाइव उसका mean difference. So mean difference में मैंने स्टार्टिंग में बताया था यहाँ पे क्या है, सब्ट्रैक्ट है, तो ये याद रखो अगर हम कोई भी चीज़ ऐड कर रहे हैं तब यहाँ पे एडिशन लिखा रहता है, अगर हम सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं ये मीन डिफरेंस तो सब्ट्रैक्शन लिखा रहता है। तो यहाँ पे सब्ट्रैक्शन लिखा है तो हमें क्या है, फिफ्थ वाले इसमें जाना है। ये पहले हम क्या गए टू पॉइंट थ्री में गए, उसके बाद ये फोर वाली ओके कॉलम देखा, उसके बाद ये फिफ्थ वाला मीन डिफरेंस। अभी फिफ्थ वाला मीन डिफरेंस क्या है हमारा, ये देखो फिफ्थ वाला मीन डिफरेंस है हमारा नाइन, तो मैंने नाइन क्या किया यहाँ पे सब्ट्रैक्ट किया, ओके, ये four, four two seven four इसको नाइन से सब्ट्रैक्ट किया, तो सब्ट्रैक्ट किया तो मुझे क्या मिलेगा, ये फाइव, ये सिक्स, ये टू, ये फोर पॉइंट जीरो, मतलब ये हमें मिल गया zero point four two six five इतना into ten raise to power minus three. Okay, समझा ये कहाँ से आ गया, सिर्फ हमने मीन डिफरेंस को, मतलब ये फाइव जो है हमारा मीन डिफरेंस है उसको यहाँ से सब्ट्रैक्ट किया, तब जाके हमारा ये फाइनल आंसर आया। What is my point. So अभी देखो इसको सब्ट्रैक्ट करने के बाद हमें ये टर्म मिली, अभी ये ten raise to power minus three भी है उसके साथ, तो इसको पॉइंट शिफ्टिंग करते हैं तो क्या होगा, ये four point two six five into ten raise to power minus four, क्योंकि पॉइंट शिफ्ट किया ना, इस साइड शिफ्ट किया मैंने, यहाँ पे ten raise to power minus three था तो ये टेन रेज टू पावर फोर होगा, तो ये हुआ हमारा टू थ्री फोर फाइव का reciprocal. Got it my point. Number देखते हैं हम लोग five seven eight four three two six, इसका हम reciprocal अभी इतने बड़े नंबर का reciprocal कैसे निकालेंगे, तो देखो हमने पहले ही बताया था कि इतना सारा नंबर तो हमारे log टेबल्स में नहीं है, ओनली एक ही मतलब फोर, हमें फोर फिगर करना पड़ेगा उस नंबर को, तब जाके हम लोग log टेबल्स इजीली निकाल पाएंगे। ओके, सो अगर मैं इसका reciprocal निकालती हूँ तो इसको देखो मैं ऐसा कन्वर्ट करती हूँ, ये 5.7, अभी 7 के बाद इसके पहले देखो हम लोग 1 2 3 4 5 और ये है 6, तो यहाँ पे मैं ऐसा लिख सकती हूँ ten raise to power six. Okay, तो ये कन्वर्जन किया है मैंने सिर्फ, क्यों? क्योंकि हमें ये 5.7 का ही हम लोग देख सकते हैं ना log टेबल्स में। अभी देखो इसको कन्वर्जन करने के बाद हमें reciprocal निकालना होगा, ये 5.784 into ten raise to power six. अभी ये एट फोर क्यों लिखा? Because यहाँ पे क्या लिखा है, फोर फिगर, फोर फिगर की करना है। अगर किसी भी नंबर्स का अगर इतना बड़ा नंबर्स रहता है, इसका हमें reciprocal करना है तो हमें फोर फिगर करना पड़ेगा पहले उसको, तब जाके हम इजीली reciprocal कर पाएंगे। अभी देखो ये one divided by five point seven eight four into ten raise to power, ये क्या होगा, माइनस सिक्स होगा। ओके, क्योंकि ये इस साइड ऊपर जा रहा है तो ये माइनस सिक्स होगा। अभी पहले हम इसका reciprocal निकालते हैं। ओके, तो क्या दिया है 5.7, तो 5.7 कहाँ पे है, ये हमारा हुआ 5.4 यहाँ तक, उसके बाद इधर साइड जाते हैं तो ये होगा हमारा 5.7। सो यहाँ पे देखो ये 5.7 है, सो 5.7 के 8 वाले कॉलम में 1730, तो मुझे मैं ऐसा लिख सकती हूँ 0.1730। अभी मीन डिफरेंस कौन सा है, यहाँ पे 4 दिया है, तो 4 जो मीन डिफरेंस है वो देखो 4 मीन डिफरेंस क्या है, 1 है, तो यहाँ पे 1 रखती हूँ, तो इसको सब्ट्रैक्ट करती हूँ, तो सब्ट्रैक्ट करती हूँ तो इसको मुझे आंसर क्या मिलेगा, ये 9 होगा, ये 2, ये 7, ये 1, ये 0.0, मतलब हमें आंसर मिल रहा है 0.1729 into ten raise to power minus six, क्योंकि माइनस सिक्स ऑलरेडी हमारे पास था। ओके, तो अभी हमारा आंसर क्या होगा, 1 पॉइंट, क्योंकि डेसिमल पॉइंट को शिफ्टिंग कर रही हूँ, ये 1 पॉइंट मैं इस साइड लेके जा रही हूँ डेसिमल पॉइंट को, तो हमारा आंसर होगा 1.729 into ten raise to power minus seven इतना। ओके, सो इस नंबर का हमारा reciprocal जो रहेगा वो 1.729 into ten raise to power minus seven इतना होगा। सो आई होप आप लोगों को ये reciprocal समझ गए होंगे कि कैसे फाइंड करते हैं। सो, अगर नहीं समझते हैं तो इसकी प्रैक्टिस करो, विदाउट प्रैक्टिस ये पॉसिबल ही नहीं है। ओके, सो लाइक करो, शेयर करो एंड सब्सक्राइब करो। सब्सक्राइब करना मत भूलना। So thanks for the watching.